रे मका आज के टेम में कोई किसी का बगत हो रहा कोई किसी का हम तो बगत भी उसके है जिसका नाम सरदार वीर जाट बगत सिंग है जब मातमा गांधी को राष्ट पिता का दर्जा मिल सकता है तो सईद वीर बगत सिंग को राष्ट पुतर का क्यों नहीं जिस उमर में लड़ कलाब जिन्दावाद वीर भगत सिंग अमर रहे हाँ हिंदुस्ता की दर्ती तै वो शेर जन्या उसमाने दिल तै करे सलूट यो देश मिरा ओ भगत सिंग के नाम तै दुनिया जाने है तेहिस की उमर में शेर ओ वाला काम करया ओंग्रेजो के लिए रैकाल था त्रै साल रै उन्निस सो साथ था दुश्मन भी थर-थर का पैथे जब पैदा हुआ वो लाल था हिम्मत ना अब हानी रै इनसाफ दिला जांगे राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे लिखी किताब जो बगत सिंग ने पड़ लियो रहे लिखा इतियास रह सारा समझ मैं आ जागा वो दिया बलीदा जो उसने रहे देशित मैं उस वीर ने राष्ट्र पुत्र का दर्जा दिला जांगे राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे वो राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे वो राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे वो स्वर्ग में बैट के देख ले मा तू रो ये ना बगत सिंग हर युवा के दिल में जिन्दा है जब मूच पेता और हमा रहें सब अपनी बगत सिंग की फीलिंग दिल में उठ जा रहे वो पगडी बांद जब चल ले था वो छोरा गबरू जवान था चाठ कोम में जनम लिया वो शेरे हिंदुस तान था हिम्मत ना अब हार नी रहें इन साफ दिला जांगे राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे ओ राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे ओ राष्ट्र पुत्र का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे ओ शिवा जात ने करी है ओ शुरुवात जो आज बगत सिंग के सपनों की बात उठाई है हर प्रीत मान समाज से भी ने आगे बड़ यूवाओं के दिल में जगे बनाई है ओ करोर पूरी तैयारी चोपिस की उमर है अब थारी मोहित सिंदू की कलम ने भी अब ठाई है जिम्मेदारी हिम्मत ना अब हार नी रह इंसाफ दिला जांगे राष्टर पूतर का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे ओ राष्टर पूतर का दर्जा बगत सिंग तने दिला जांगे इट्सचीर बगत सिंग अमर रहे